देश में लॉकडाउन है, सबकी चिंता हेल्थ की है जो होनी चाहिए भी, लेकिन इस लॉकडाउन का क्या-क्या असर पड़ रहा है। एक तरफ जिंदगी बचाने की चिंता है, दूसरी तरफ जिंदगी चलाने की चिंता है। तो आज से इन तमाम रिपोर्ट्स के जरिए मैं कोशिश करूंगा कि आपको बताएं कि देश में कहां क्या हो रहा है, क्या किया जा सकता है ताकि चलती रहे जिंदगी। मकसद आलोचना करना नहीं है, मकसद सिर्फ ये है कि इस पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी के वक्त कुछ ऐसा ना हो कि ऐसी कहानियां अनदेखी रह जाएं, ऐसे सवाल जिनको एड्रेस किया जाना चाहिए वो न रहें, उन्हें हम पेश करेंगे ताकि कुछ किया जा सके। आज कहानी किसान की। मैं किसान आंदोलन से जुड़ा रहा हूं। पिछले दो-तीन दिन से देश भर में किसान साथियों से बात होती रही है। आज सुबह से सबसे टेलीफोन पे बात कर रहा हूं, सबकी कहानी सुन रहा हूं। इस लॉकडाउन का क्या-क्या असर हुआ है किसानों पे? तीन बात, फूल, फल, फसल। फूल के बारे में हम सोचते नहीं, हम सोचते हैं किसी क्यारी से आता होगा, किसी बगीचे से आता होगा, वो नहीं होता है। फूल फील्ड में खेती करके प्रोड्यूस किए जाते हैं। और इसकी कहानी सुनी मैंने, कहानी आई है कि जहां चालीस पचास क्विंटल रोज फूल भेजे जाते थे, अब चार पांच क्विंटल बचे हैं। और उस फूल का क्या होगा? खत्म हो जाएगा। मगर ये छोटी सी बात है, बस सिर्फ दिमाग में रखने के लिए। फल सब्जी, बड़े-बड़े शहरों में फल सब्जी मार्केट बंद हो रहे हैं। आज खबर मिली है कि शायद मुंबई का सब्जी मार्केट बंद होने वाला है। इसका हमारे लिए मतलब ये है कि घर में सब्जी कम आएगी, चलिए तो सब्जी नहीं दाल बना लेंगे, कुछ दूसरी चीज़ों से काम चला लेंगे। लेकिन आपने सोचा किसान के लिए इसका क्या मतलब है? उसके लिए मतलब है कि ज़्यादातर फसल सीधी सड़ जाएगी, बर्बाद हो जाएगी। ये पेरिशेबल कमोडिटीज़ हैं, कुछ नहीं कर सकता किसान उसके बारे में, जस्ट ख़त्म। कोई मुआवजा नहीं, कोई इंश्योरेंस नहीं, क्योंकि फल सब्जी की फसलें इंश्योरेंस से कवर नहीं होती हैं। ये पेरिशेबल कमोडिटीज़ हैं, ख़त्म। दूध के बारे में उम्मीद कर सकते हैं कि दूध अभी भी आता रहेगा, लेकिन जहां बहुत स्ट्रॉन्ग रिस्ट्रिक्शंस लग गई हैं, जैसे अभी मैं फ़ोन पे पंजाब में बात कर रहा था, पूरे स्टेट में कर्फ्यू लग गया है। अब बाहर जाने के लिए आपको पास चाहिए, पास कैसे मिलेगा किसी को पता नहीं है। कल सुबह दूध वाले अपना दूध लेके बाहर कैसे निकलेंगे हम जानते नहीं हैं। ये सब दिक्कत है, और दिक्कत एडमिनिस्ट्रेशन की भी है, कोई जानबूझ के परेशान करने के लिए नहीं हो रहा है, लेकिन ये सब चीज़ें हैं जिसके बारे में कुछ करना पड़ेगा। ये किसान आपके मेरे लिए दो दिन अच्छी फसल ना, अच्छे फल फ्रूट ना खाने का मामला है, शायद दस दिन तक हमें अच्छे फल फ्रूट ना मिले, लेकिन किसान के लिए उसकी पूरी एक सीजन छह महीने की कमाई चली गई।
फूल और फल से बड़ा सवाल है फसल का। फसल ये रबी की फसल है, सबसे बड़ी बड़ी फसलें इस वक्त आती हैं। छः महीने की मेहनत के बाद किसान अपना सोचता है। दक्षिण भारत में, साउथ इंडिया में, सेंट्रल इंडिया में मोर और लेस फसल अब आ रही है। ये सीज़न है फसल को मंडी में लाने का। नॉर्थ इंडिया में, हरियाणा, पंजाब में अभी भी दस एक दिन बाकी हैं फसल को लाने के लिए। गेहूं की फसल है सबसे बड़ी, चना है, जौ है, सरसों है, उड़द की दाल है, मसूर की दाल है, तमाम फसलें। और गन्ने का सीज़न अभी चल रहा है। क्या हो रहा है इसमें? प्रॉब्लम जो आ रही है वो ये कि एक तो दाम गिरने शुरू हो गए हैं, अचानक मंडियां बंद हो रही हैं, मंडी बंद हो रही है, दाम गिरने शुरू हो गए हैं। एक एक फसल के पिछले पांच दिनों में दाम गिरे हैं, बाद में आपके पास इंफॉर्मेशन और लेके आएंगे। प्रोक्योरमेंट बड़ा सवाल है, किसान अपनी फसल गारंटीड दाम पे बेच सके, इसके लिए सरकार प्रोक्योरमेंट सेंटर बनाती है, खरीद केंद्र, वो बंद हो रहे हैं। सरकार कह रही है नहीं प्रोक्योरमेंट सेंटर हम कैसे चला सकते हैं, अभी तो हो ही नहीं सकता कुछ भी। और प्रोक्योरमेंट सेंटर नहीं चलेंगे, इसका मतलब है किसान अपनी फसल ठीक दाम पर नहीं बेच पाएगा। बहुत बड़ा धक्का है। एक एक फसल अगर प्रोक्योरमेंट सेंटर पे नहीं जाती है तो हो सकता है किसान को उससे छः सौ रुपया पर क्विंटल कम मिले, एक हज़ार रुपये क्विंटल कम मिले, किसान की बर्बादी हो जाएगी ऐसे से। और तीसरा सवाल है कि किसान को जो पेमेंट मिलना था, सिर्फ उत्तर प्रदेश में गन्ने के किसान के 9,400 करोड़ रुपए का पेमेंट इस टाइम पेंडिंग है, एरियर्स हैं, नहीं पे किए जा रहे। तो क्या किया जा सकता है? चार सुझाव। हर रोज हम सिर्फ समस्या नहीं बताएंगे, सजेशन बताएंगे, क्योंकि समस्याएं तो आएंगी। ये अनप्रेसिडेंटेड क्राइसिस है, कोई तैयार नहीं है इसके लिए। हमारा मकसद है इसके लिए सुझाव देना, क्या कुछ किया जा सकता है। नंबर एक, एरियर्स पे कर दीजिए। गन्ने के किसान के एरियर, सिर्फ एक ऑर्डर देना है सरकार को, गन्ने की फैक्ट्रियों को प्लीज एरियर्स पे कीजिए। दो, प्रोक्योरमेंट सेंटर चलाने होंगे। ये मुश्किल काम है, आसान नहीं है, लेकिन वहाँ क्राउडिंग की कोई ज़रूरत नहीं है। बहुत बड़ी बड़ी मंडियाँ होती हैं, वहाँ पाँच सौ हज़ार लोग इकट्ठे नहीं होते हैं, मगर प्रोक्योरमेंट जारी रहना चाहिए। उसको इमरजेंसी सर्विसेज के अंदर लेके आइए किसानों के प्रोक्योरमेंट को। इसके लिए राज्य सरकारों को करना होगा, केंद्र सरकार को करना होगा। तीसरा, किसानों को जो लोन है, संकट उनका ये है कि किसान छः महीने के लिए क्रॉप का लोन लेता है, उसकी एग्जैक्ट एक डेट होती है। मध्य प्रदेश के बहुत जगहों पे आज अट्ठाईस मार्च की डेट है। अगर उस डेट तक किसान लोन वापस नहीं करता, अगले दिन उसका इंटरेस्ट चार परसेंट से बढ़ के बारह परसेंट हो जाता है।
ये सारा इसको केंद्र सरकार सिर्फ एक आरबीआई के सर्कुलर से ठीक कर सकती है। एक सर्कुलर इशू कर दीजिए कि इस बार वो डेट हटा दी जाएगी, किसानों को जब वो पे कर सकते हैं तब पे कर दें, इसकी कोई मियाद नहीं है, कम से कम दो तीन महीना बढ़ा दीजिए, आइडियली ये मियाद इस बार हटा दीजिए, एक सर्कुलर से ये बात हो जाएगी। और चौथी चीज़, पीएम किसान योजना, जिसमें तीन किश्त दी जाती हैं दो दो हजार रुपए की, एक एडिशनल इंस्टॉलमेंट दी जा सकती है। एडिशनल दो हजार रुपया सब किसानों के बैंक अकाउंट में भेज दिया जाए, उनके पास कुछ बफर हो जाएगा, कुछ दिन अपना घर चलाने का तरीका आ जाएगा। देश का लॉकडाउन है, ये किसान की किचन का लॉकडाउन ना हो जाए, ये देखना हम सब की जिम्मेवारी है। आज किसान की बात की, किसान मजदूर की भी बात करनी है, जगह जगह पे क्या क्या दिक्कत हो रही है, इस सब की बात करेंगे, सबका समाधान लेके आएंगे। आज लोकसभा एडजर्न हो गई है, बहुत उम्मीद थी कि लोकसभा समाप्त की अवधि समाप्त होने से पहले वित्त मंत्री एक पैकेज अनाउंस करेंगी, पैकेज अनाउंस नहीं हुआ है। सबकी उम्मीद है कि केंद्र सरकार कुछ बड़ी घोषणा करेगी, उस घोषणा का इंतजार है। ये चार सुझाव हैं, आप सबके माध्यम से एक बार फिर अनुरोध है, कुछ करो ना।